देव किसान बंधुओं, मैं लवकुश पाल आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल LK PAL kheti bari में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में मैं, मैं बताऊंगा कि सरसों की उत्पादन कैसे बढ़ाएं, दोगुना उत्पादन कैसे करें। किसान भाइयों, मैं तीन ऐसे खाद का नाम बताऊंगा जिसका उपयोग करके आप सरसों की पैदावार दोगुना कर लेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले किसान भाइयों, आपको एक बात बता दूं कि वीडियो को बिना भगाए अंत तक देखें, तभी पूरी जानकारी का आपको लाभ मिल पाएगा। किसान भाइयों, सरसों की फसल का उत्पादन बढ़ाने के लिए, अच्छी पैदावार पैदावार लेने के लिए आप लोग बाज़ार से बहुत सारे खाद उत्पादों को मिलाकर अपने सरसों की फसल में देते रहते हैं, लेकिन आपका उसका संतोषजनक परिणाम देखने को नहीं मिल पाता, उसका उचित फायदा नहीं मिल पाता। तो इसके लिए किसान भाइयों, आज हम आपको कुछ ऐसे खाद का नाम बताऊंगा जिनका प्रयोग करके सरसों का ज़बरदस्त उत्पादन कर सकेंगे, जिसका संतोषजनक परिणाम आपको देखने को मिलेगा। किसी भी फसल से अधिक पैदावार लेने के लिए बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। यदि समय समय पर हम खेती से संबंधित कार्य नहीं करते हैं, जिस चीज़ की आपके फसल को ज़रूरत की ज़रूरत हो, अगर हम नहीं देते हैं तो काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। किसान भाइयों, जब हम सरसों में पहली सिंचाई करते हैं तो सिंचाई के चार से पाँच दिन बाद आप देखेंगे कि पौधे के ऊपरी भाग पर फूल आने शुरू हो जाते हैं और नई नई शाखाओं का विकास होने लगता है। इस समय पौधे को अपने संपूर्ण विकास के लिए अधिक पोषक तत्व एवं ताकत की ज़रूरत होती है। ऐसे में हम किसान भाइयों पौधों को कुछ अलग से पोषक तत्व एवं एनर्जी उपलब्ध करा देते हैं तो शाखाओं का विकास तेज़ी से होने लगता है, तने मजबूत हो जाते हैं, फूल अच्छे से आ जाते हैं। और सबसे बड़ी बात किसान भाइयों, जितने अधिक शाखाएं निकलेंगी उतने ही उसमें फूल आएंगे और फलियां भी उतनी ही अधिक निकलेगी, जिससे पैदावार भी अधिक होगा। तो उस पोषक तत्व खाद के बारे में आपको बताऊंगा जिसका उपयोग आप पहली सिंचाई के चार से पाँच दिन बाद आपका खेत न तो ज़्यादा गीला हो, पैर धंसता हो और न ही एकदम सूखा हो। दूसरे पहर शाम के समय किसान भाइयों 50 किलो यूरिया खाद प्रति एकड़ के हिसाब से ले लें। उसके बाद बायोबीटा, पीआई कंपनी का बायोबीटा दानेदार सात से आठ किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से ले लें। यदि किसान भाइयों आपने बुआई के समय सल्फर का उपयोग नहीं किया है तो पाँच किलोग्राम सल्फर बेंटोनाइट प्रति एकड़ की दर से ले लें। अब तीनों को एक साथ मिलाकर अच्छी प्रकार से फिर उसके बाद सरसों के खेत में छिड़काव करा दें। बायोबीटा की बात करें तो किसान भाइयों, यह असली समुद्री शैवाल से निर्मित पीआई कंपनी की बायोबीटा उत्पाद है, जिसमें साठ से अधिक प्रकार के यौगिकों का मिश्रण है। इसके प्रयोग से किसान भाइयों खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है, पौधा अधिक पानी व पोषक तत्वों को अवशोषण करने लगता है। इस प्रकार किसान भाइयों आप बताए हुए खाद मिश्रण का उपयोग करके अपने सरसों की फसल का पैदावार बढ़ा सकते हैं, ज़बरदस्त उत्पादन कर सकते हैं।
हाँ हाँ।
तो इस वीडियो में हमने बताया आपको कि सरसों का पैदावार कैसे बढ़ाएं, इसके लिए हमने पूरी जानकारी आपको दी। आशा करता हूं किसान भाइयों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दूसरे किसान का भाइयों के पास शेयर कीजिए ताकि वो भी इस जानकारी का लाभ ले सकें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे वाले बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि समय-समय पर खेती बाड़ी से संबंधित वीडियो आपको मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।